हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का अपने HDS TUTORIAL पर स्वागत है। तो आज हम लोग Jac Board class 10th का इंग्लिश का वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखने वाले हैं फाइनल एग्जाम 2024 के लिए। आप चाहे किसी भी ईयर में इस वीडियो को देख रहे हैं, 2024, 25, 26, कभी भी यह वीडियो काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण होने वाला है, क्योंकि हम लोग जो बार बार रिपीट हो रहा है क्वेश्चन उसको यहाँ पर देखने वाले हैं। मैं आप लोगों को ईयर भी बताऊंगा कब कब क्वेश्चन आ चुका है, ठीक है। तो चलिए हम लोग वीडियो को शुरू करते हैं। देखिए जल्दी जल्दी हम लोग फिनिश करेंगे। यहाँ पर मैं आंसर नहीं बताने वाला हूँ, आंसर आप लोग खुद से ट्राई कर लीजिएगा। अगर दिक्कत होगा तो नीचे कमेंट कीजिएगा, मैं इसका अलग से एक लॉन्ग वीडियो ले आऊँगा और सारा का आंसर बताऊंगा। यहाँ पर मैंने टोटल 16 क्वेश्चन पिकअप किया है। अगर 16 का 16 क्वेश्चन बताने लग गया, आंसर बताने लग गया तो काफ़ी ज़्यादा समय लग जाएगा, इसलिए बस मैं यहाँ पर क्वेश्चन बताऊंगा, आप लोग अपने से आंसर लिख लीजिएगा। आपके पास बुक होगा, आपके पास नोट्स होगा, कहीं से और याद कर लीजिएगा। ये 16 क्वेश्चन बहुत ज़्यादा रिपीट हुआ है। जैसे पहला क्वेश्चन देखिए यहाँ पर, who was Griffin, what type of man he was. ये क्वेश्चन देखिए 1 2 3 4 5, 5 बार आ चुका है। आप यहाँ ईयर देखिए तो कब कब आया है, यहाँ पर देखिए 2009 में आया है, 2014 में, 2016 में, 2019 में, 2022 में, 1 2 3 4 5, यस 5 बार आ चुका है। तो सोचिए कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आप क्वेश्चन बैंक उठाकर देख सकते हैं, क्वेश्चन आपको मिल जाएगा, ठीक है। क्वेश्चन बैंक देखना बहुत ही जरूरी है क्योंकि इसे पता चलता है पिछला ईयर क्या क्या आया था। तो क्वेश्चन बैंक आप लोग ले सकते हैं। वैसे मैंने यहाँ पर समराइज कर दिया है, आप नहीं लीजिएगा तो भी कोई दिक्कत है नहीं, यहाँ पर मैं आप लोगों को बता दूंगा। सेकेंड क्वेश्चन है, describe the role of the teacher in moulding the personality of Bholi. Bholi का व्यक्तित्व निखारने में टीचर का क्या रोल था। तो देखिए यह कब कब आ चुका है, 2009 में आया है, 2012 में, 2014 में और 2019 में, 1 2 3 4, 4 बार आ चुका है क्वेश्चन। सोचिए कितना ज्यादा इंपॉर्टेंट है। फाइनल बोर्ड 2024 से पहले इसको आप अच्छी तरीके से याद कर लीजिएगा। रिपीटेड होता है क्वेश्चन, ठीक है। मैं गारंटी नहीं दूंगा कि यही सब आएगा, लेकिन ये सब देखिए बहुत ज़्यादा रिपीट हुआ है, तो चांसेस है आने का, इसलिए इसे आप अच्छी तरीके से सब्जेक्टिव एग्जाम के लिए तैयारी कर लीजिएगा। हम लोग अगला क्वेश्चन देखते हैं, 3 नंबर। 3 नंबर देखिए, why is Bholi's father worried about her. Bholi के पिता भोली के लिए क्यों चिंतित थे। ये देखिए 1 2 3, 3 बार रिपीट हुआ है। 2010 में आया था, 2013 में आया था, 2018 में भी आ चुका है। सोचिए 3 बार रिपीट हुआ है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं हम लोग, 4 number, give the character sketch of Matilda. ये 1 2 3, 3 बार रिपीट हो चुका है 2011 में, 2014 में, 2019 में। एक चीज मैं आप लोगों को बता दूं कि यहाँ पर मैंने 2009 से लिया है, 2009 से 2022 तक, इस बीच जितना भी क्वेश्चन रिपीट हुआ है आपका टेक्स्ट बुक से, वो मैंने यहाँ पर मेंशन किया है, ठीक है। 2009 से पहले का क्वेश्चन यहाँ पर मेंशन नहीं मिलेगा आपको। तो चलिए अगला क्वेश्चन बढ़ते हैं हम लोग। अब अगला क्वेश्चन देखिए पाँच नंबर, पाँच नंबर क्वेश्चन है give the character sketch of Horace Danby. ये क्वेश्चन भी काफी ज्यादा रिपीट हुआ है, कैरेक्टर स्केच आता ही आता है। देखिए 2013 में आया था, 2015 में आया है, 2016 में आया है। यहाँ पर तो कंटिन्यूअस रिपीट हुआ है, 15 और 16, सोचिए एक साथ, मजा आ गया। ये सभी क्वेश्चन को आप याद कर लीजिएगा, लॉन्ग आंसर के लिए है, subjective question है ये सब। देखिए next six number, why was Mister Herriot shocked at Tricki's appearance. 2013 में आया था, 14 में आया था, 18 में आया है। यहाँ पर देखिए कंटिन्यूअसली 13 14 में आ चुका है, फिर 18 में आया है। तो ये क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट है, आप याद कर लीजिएगा फाइनल एग्जाम के लिए, सब्जेक्टिव के लिए। देखिए नेक्स्ट सात नंबर है, why was Matilda unhappy. Matilda का कैरेक्टर स्केच लिखना है, वो पिछला क्वेश्चन था, लेकिन यहाँ पर क्यों वो अनहैप्पी थी इसको भी बताना है। 2012 में आ चुका है, 2016 में आया है, 2020 में आया है। देखिए तीन बार रिपीट हो चुका है क्वेश्चन, इंपॉर्टेंट है, अच्छी तरीके से प्रैक्टिस कर लीजिएगा आप, बार बार कम से कम तीन चार बार पांच बार इसको लिख लीजिएगा तो फिर आसानी से आप लिख पाइएगा एग्जाम में। अगला आठवां नंबर देखिए, what did Lencho write to God. ओह, यहाँ पर टाइपिंग मिस्टेक हो चुका है मेरे से, गॉड, ठीक है, आप सभी समझ रहे हैं, यहाँ पर गॉड हो जाएगा, God, G O D, God, God. What did Lencho write to God, how did he send the letter. ये क्वेश्चन देखिए 2009 में आ चुका है, 2010 में कंटिन्यूअसली रिपीट हुआ है क्वेश्चन, नौ, 2009 और 2010 में। ये क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट है, चलिए इसे भी आप याद कर लीजिएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं हम लोग अब। अगला क्वेश्चन 9 नंबर देखिए, why did Custard cry for a nick shape cage. 2010 में आया था, 2012 में आया था, देखिए दो बार रिपीट हो चुका है। अगला क्वेश्चन, ये सभी क्वेश्चन का आप याद कर लीजिएगा। दसवां नंबर देखिए, why did Lencho write a letter to God. बहुत ही फेमस क्वेश्चन है कि लेंचो ने पत्र क्यों लिखा भगवान को। 2009 में आया है, 2017 में आया है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं हम लोग अब, यहाँ पर 11 number, why does Annie want to keep a diary, what was the name of her diary. ये क्वेश्चन भी 2013 में और 2017 में रिपीट हुआ है, सेम टू सेम, कि वो अपने साथ डायरी क्यों रखती थी और डायरी का क्या नाम था, याद कर लीजिएगा क्वेश्चन आंसर। देखिए 12 number, how did Ebright's mother encourage him, Richard Ebright's की मदर उसको कैसे इंकरेज करती थी? 2013 में आया है, 2016 में आया है। देखिए दो बार रिपीट हो चुका है, बीच में 13, 14, 15, दो साल गैप, फिर 16 में आ गया। अगला क्वेश्चन देखते हैं हम लोग 13 number, how was bread an important part of Goan life? Goa के लोगों के लिए ब्रेड बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट है, कैसे? ठीक है, तो देखिए 2010 में आया है, 2022 में आया है, दो बार रिपीट हो चुका है, पिछला साल आया था ये क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन देखते हैं हम लोग अब 14 number, how did Ausable get rid of Max? 2015 में आया है, 2022 में आया है, बहुत इंपॉर्टेंट है, दो बार रिपीट हुआ है। अगला क्वेश्चन देखते हैं हम लोग 15 number, how old do you think Amanda is? Amanda कितने साल की है? How do you know this? और तुम्हें कैसे पता चलता है कि वो इतने साल की है, जितना भी उसका एज है वो कैसे पता चलता है, उसको लिखना है। 2009 में आया है, 2011 में आया है। लास्ट में एक एनालाइज करूंगा, अभी मैं देख रहा हूं, लास्ट में एक चीज बताऊंगा, मजेदार चीज, वीडियो के साथ बने रहिएगा। लास्ट ही क्वेश्चन है, what work did the thief do for Anil? Anil के लिए जो चोर क्या करता था? दो हज़ार, 2014 में आया है, 2016 में आया है। तो देखिए रिपीट हो रहा है क्वेश्चन, काफी सारा क्वेश्चन है जो रिपीट हो जाता है। इन सभी क्वेश्चन को बोर्ड एग्जाम के लिए आप पानी पानी कर दीजिए, रट दीजिए, ताकि इन सब में से कोई भिड़ गया तो बस आपका नंबर भी भिड़ गया, समझिए। ठीक है, देखिए एक चीज मैंने गौर किया है यहाँ पर, जैसे कि ये क्वेश्चन लास्ट क्वेश्चन से हम लोग शुरू करते हैं, what did या what work did the thief do for Anil, 2014 में आया था, 2016 में, यानी कि सम संख्या है। 2014 एक बार गैप हुआ 15 में, फिर 16 में आया, दोनों सम संख्या है। उसी तरीके से अभी मैंने नोटिस किया सडनली, और मैं यहाँ पर कितना कंफर्म हूँ या कितना सही बोल रहा हूँ आप लोग खुद चेक कर लीजिएगा। देखिए ये तो चलिए अलग है, यहाँ पर देखिए 2010 2022 दोनों सम सम संख्या है। फिर देखिए नेक्स्ट अगला यहाँ पर ये भी चलिए अलग हो गया, बट यहाँ पर फिर हम लोग देखेंगे विषम विषम के साथ है। ठीक है, उसके बाद फिर आगे देखेंगे हम लोग यहाँ पर ये भी विषम विषम के साथ है, और यहाँ पर देखिए ये सम है 2010 2012 सम संख्या के साथ है। ये इत्तेफाक ही है या फिर इसी तरीके से बनाया जाता है, don't know, but इस, इसी तरीके से है। फिर देखिए नेक्स्ट यहाँ पर तो चलिए अलग हो गया, ज़्यादातर केस में सेम सेम नंबर है, जैसे आप 12 सम संख्या है, 16 सम संख्या है, 20 सम संख्या है। फिर वहीं पर देखिए नेक्स्ट अगला यहाँ पर ये चलिए सम ही सम मिक्स हो गया है यहाँ पर। खैर ये इलॉजिकल बात है, इसको हम लोग ज़्यादा देखते नहीं है। यहाँ पर देखिए तेरह, पंद्रह, सोलह, इट्स ओके। तो इस तरीके से जो भी क्वेश्चन रिपीट हुआ है, बार बार रिपीट हुआ है, जैसे यहाँ पर देखिए पहला क्वेश्चन को देखें तो पाँच बार रिपीट हुआ है, पाँच बार। सोच रहे हैं अच्छी तरीके से आप लोग याद कर लीजिएगा, प्रैक्टिस कर लीजिएगा। देखिए who was Griffin, what type of man he was, पाँच बार रिपीट हुआ है। इन सभी क्वेश्चन को आप याद कर लीजिएगा, नोट डाउन कर लीजिए, या वीडियो को लाइक करके रखे रहिए, या सेव करके रखे रहिए, या फिर जितना भी क्वेश्चन सबको नोट डाउन करके रखे रहिए, जो करना है कीजिए, लेकिन फाइनल बोर्ड से पहले सभी क्वेश्चन को अच्छी तरीके से तैयारी करके जाइएगा ताकि आपका अच्छे से एग्जाम जाए। अभी काफ़ी समय है बोर्ड एग्जाम के लिए, इसलिए मैं पहले ही आप लोगों को subjective question दे दे रहा हूँ। ये सभी बार बार रिपीट हुआ है, अच्छी तरीके से प्रैक्टिस कर लीजिएगा। बस आज के लिए इतना ही। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और अपने सभी दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर कर दीजिएगा ताकि उन्हें भी इस वीडियो का लाभ हो सकेगा। जब बोर्ड एग्जाम नज़दीक आएगा तब मैं और बहुत ही इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट ग्रामर से और बाकी सभी सब्जेक्ट से आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर अपलोड करूंगा, इसलिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thank you for watching video, have a good day.